हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है tutorials Class में और मैं हूं manisha rajpal. और आज के सेशन में हम कवर करेंगे scope of variable in C programming. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि स्कोप ऑफ वेरिएबल का जो टॉपिक है वो किस तरह से यहाँ इंपॉर्टेंट है। इट मीन्स कि हम डिफरेंट ब्लॉक्स के अंदर वेरिएबल के स्कोप को किस तरह से यूज करेंगे, यानी कि वेरिएबल कहाँ पर कब कैसे हम यूज कर सकते हैं। C Programming के अंदर हमारे पास दो तरह के स्कोप रहेंगे, एक रहेगा ग्लोबल स्कोप और एक रहेगा लोकल स्कोप। तो लोकल स्कोप किसी भी फंक्शन की बॉडी के अंदर के स्कोप को हम कह सकते हैं कि वो लोकल स्कोप है, जैसे कि मेन का लोकल स्कोप हुआ, या फिर आपने कोई अपना खुद का फंक्शन क्रिएट किया जिसको हम यूजर डिफाइंड फंक्शन कहेंगे, उसकी बॉडी के अंदर का जो स्कोप रहेगा दैट इज लोकल स्कोप। और जहां पर हमारी हेडर फाइल क्रिएट हो रही है, इट मीन्स मेन फंक्शन के बाहर का स्कोप या फिर यूजर डिफाइंड फंक्शन के बाहर का स्कोप जो रहेगा दैट इज ग्लोबल स्कोप। इसको इसको एक हम एक प्रोग्राम के थ्रू समझते हैं। एक प्रोग्राम हम क्रिएट करते हैं। सबसे पहले हेडर फाइल इंक्लूड होगी, hash include stdio.h, और यहाँ हम एक फंक्शन क्रिएट करेंगे डिस्प्ले के नाम से, और मेन फंक्शन क्रिएट करेंगे। इस फंक्शन के बाद हम रिटर्न जीरो। अब हम यहाँ पर एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे। ये वेरिएबल है हमारा ग्लोबल वेरिएबल, और x को हमने यहाँ एक वैल्यू दी 90। तो हम इस x की वैल्यू को डिस्प्ले फंक्शन के अंदर भी प्रिंट करेंगे और मेन फंक्शन के अंदर भी। तो सबसे पहले हम इसको डिस्प्ले फंक्शन के अंदर प्रिंट करते हैं, printf inside the display function. ये मैसेज हमने इसलिए दिया है ताकि हमें ये पता लग सके कि हम जब किस इस वेरिएबल को प्रिंट कर रहे हैं, क्या हमने इसको डिस्प्ले फंक्शन की बॉडी के अंदर एक्सेस किया है या फिर हमने इसको मेन की बॉडी के अंदर एक्सेस किया है, क्या ये दोनों की बॉडी के अंदर एक्सेस हो पा रहा है या नहीं। यही चेक करने के लिए हमने मैसेज दिया है, क्योंकि अगर आप इसको नॉर्मली वैल्यू को प्रिंट करोगे तो हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे कि जो x की वैल्यू है वो एक्सेस होके कहाँ से आ रही है, डिस्प्ले की बॉडी से या मेन की बॉडी से। तो मैसेज के थ्रू हम इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, percentage d comma x and then semicolon. हम इसी मैसेज को कॉपी करेंगे और मेन फंक्शन के अंदर लेके जाएंगे और यहाँ हम मेन फंक्शन मेंशन कर देंगे। आप देख सकते हो स्लैश एन लगाएंगे जस्ट फॉर द फॉर्मेटिंग।
फंक्शन को हमें कॉल करना होगा डिस्प्ले फंक्शन को, तभी उसकी बॉडी का कोड एग्जीक्यूट होगा। अब इस कोड को हम एग्जीक्यूट करेंगे तो आप देख सकते हो inside the main function, just because of क्योंकि हमारा जो कोड है वो मेन फंक्शन से ही एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होगा और मेन फंक्शन के अंदर एंटर करते ही सबसे पहले प्रिंटिंग स्टेटमेंट वहाँ पे मिल रही है कंपाइलर को। तो जो है इनसाइड द मेन फंक्शन यानी कि एक्स की वैल्यू मेन फंक्शन के अंदर प्रिंट हो रही है। आफ्टर दैट आपका डिस्प्ले फंक्शन कॉल हो रहा है तो उसकी बॉडी का कोड यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा। इट मीन्स ग्लोबल वेरिएबल को हम लोकल स्कोप के अंदर, मेन फंक्शन के लोकल स्कोप के अंदर या फिर किसी यूजर डिफाइंड के लोकल स्कोप के अंदर भी हम एक्सेस कर सकते हैं। ओके, तो अब हम सेम नाम से एक वेरिएबल मेन फंक्शन के अंदर क्रिएट करते हैं, x equal to and the value of this is 20, और फिर से हम इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे। तो आप देख सकते हो जो मेन फंक्शन के अंदर x की वैल्यू है वो 20 प्रिंट हो रही है और डिस्प्ले फंक्शन के अंदर x की वैल्यू 90 प्रिंट हो रही है। इट मीन्स अगर सेम नाम से वेरिएबल मेन फंक्शन को अपनी बॉडी के अंदर मिल जाएगा तो वो उस पहले अपनी बॉडी वाले वेरिएबल को ही प्रेफरेंस देगा। सेम नाम से वेरिएबल की बात करें, डिफरेंट नाम से होगा तो डेफिनेटली वो दोनों को ही एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पर बात हो रही है कि ग्लोबल स्कोप में भी सेम नाम से वेरिएबल क्रिएट किया गया है और लोकल स्कोप में भी। तो मेन के लोकल स्कोप में जब हमने x की वैल्यू को प्रिंट किया तो सबसे पहले वो अपनी बॉडी के अंदर चेक करेगा क्या इस नाम से कोई वेरिएबल क्रिएट किया गया है, डिक्लेयर किया गया है, तो वो उसको एक्सेस करेगा। अगर उसको वो वेरिएबल अपनी बॉडी में नहीं मिलेगा तो वो उसको ग्लोबल स्कोप में चेक करेगा। अगर वो वेरिएबल उसको ग्लोबल स्कोप में भी नहीं मिलेगा तो वो एरर देगा। फिलहाल इसको ये वेरिएबल लोकल स्कोप में मिल गया है तो उसकी वैल्यू को उसने फैच कर दिया है। इसको हम बोल सकते हैं data hiding. Data hiding in that sense कि ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू को इसने हाइड कर दिया है। जस्ट बिकॉज ऑफ आपके ग्लोबल वेरिएबल का नेम और लोकल वेरिएबल का नेम सेम है तो preference goes to the local variable. इसी तरह से हम डिस्प्ले फंक्शन के अंदर भी सेम नाम से एक्स के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे और उसको वैल्यू देंगे हम 30 और फिर से हम इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो डिस्प्ले फंक्शन के अंदर है एक्स की वैल्यू 30 प्रिंट हो रही है, ना कि 90। तो ये भी अपने लोकल वेरिएबल को ही प्रेफरेंस देगा। अब बात करते हैं क्या हम लोकल वेरिएबल को ग्लोबल स्कोप में यूज कर सकते हैं या फिर एक लोकल वेरिएबल को दूसरे लोकल स्कोप में हम यूज कर सकते हैं। तो इसके लिए हम इस कोड में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करेंगे।
डिस्प्ले फंक्शन के अंदर हम एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे ए के नाम से, जिसकी वैल्यू हमने दी टेन, और इस वेरिएबल की वैल्यू को हम मेन फंक्शन के अंदर एक्सेस करने की कोशिश करते हैं। Printf a equal to percentage d comma a and then semicolon, और रन करेंगे हम इस कोड को। तो यहाँ आ रही है एरर। अब यहाँ पर जब एक कोड को एग्जीक्यूट किया गया तो हुआ क्या, जब यहाँ पर कहा गया कि आप ए की वैल्यू को प्रिंट करो तो सबसे पहले क्या किया गया, मेन में ए को ढूंढा गया। ए को हमने सर्च किया लेकिन ए वेरिएबल मेन फंक्शन के अंदर हमें नहीं मिला, तो हमने इसको ग्लोबल स्कोप के अंदर सर्च किया, ये वेरिएबल हमें यहाँ भी नहीं मिला। तो क्या ये डिस्प्ले की बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर पाएगा? नहीं, डिस्प्ले की बॉडी के अंदर एंटर करने की परमिशन यहाँ नहीं है। तो लोकल स्कोप यानी कि किसी दूसरे लोकल स्कोप के अंदर अगर कोई वेरिएबल है तो हम उसको डिफरेंट लोकल स्कोप में एक्सेस नहीं कर सकते हैं। इट मीन्स डिस्प्ले का जो लोकल स्कोप है उसके अंदर एक हमने ए के नाम से वेरिएबल क्रिएट किया गया है और इस वेरिएबल की जो रीच है वो इस स्कोप के अंदर ही है, इस स्कोप से बाहर हम इसको यूज नहीं कर सकते हैं, ना ही ग्लोबल स्कोप में ना ही दूसरे लोकल स्कोप में। तो अगर हमने एक वेरिएबल यहाँ पर ग्लोबल स्कोप में क्रिएट कर दिया सेम नाम से तो क्या होगा, तो आप देख सकते हो हंड्रेड वैल्यू यहाँ प्रिंट हो रही है। इट मीन्स यहाँ क्या हुआ, मेन में सबसे पहले इस वेरिएबल को सर्च किया गया लोकल स्कोप में, मेन की बॉडी के अंदर ए वेरिएबल यहाँ नहीं मिला तो ग्लोबल स्कोप में हमने इसको सर्च किया, ग्लोबल स्कोप में हमें ए वेरिएबल मिल गया, उसकी वैल्यू को यहाँ पर एक्सेस करके हमने प्रिंट कर दिया, दैट्स इट. तो अब हम एक काम फिर से एक, एक सेम वेरिएबल यानी कि ए के नाम से वेरिएबल अब मेन फंक्शन की बॉडी के अंदर क्रिएट करते हैं, उसको वैल्यू देते हैं थर्टी और हम इस कोड को फिर से एग्जीक्यूट करेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो वैल्यू प्रिंट हो रही है वो थर्टी प्रिंट हो रही है। इट मीन सबसे पहले लोकल स्कोप में चेक किया जाएगा, फिर ग्लोबल स्कोप में चेक किया जाएगा। डिफरेंट लोकल स्कोप में हम एंटर नहीं करेंगे और वहां हमें चेक करने की, एंटर करने की परमिशन नहीं है। तो इस तरह से लोकल और ग्लोबल स्कोप हमारे काम करते हैं। ग्लोबल स्कोप आपका, ग्लोबल स्कोप का जो वेरिएबल है लोकल स्कोप में अवेलेबल है, डिफरेंट लोकल स्कोप में अवेलेबल है, बट लोकल स्कोप का वेरिएबल उसी स्कोप के अंदर आप यूज कर सकते हो। अगर वो वेरिएबल मेन के लोकल स्कोप का है तो आप उसको सिर्फ मेन के लोकल स्कोप में यूज कर सकते हो, या फिर किसी दूसरे फंक्शन के लोकल स्कोप का है तो उस लोकल स्कोप में आप यूज कर सकते हो। तो आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक कीप लर्निंग। Thank you.